Hello guys, welcome back to my channel Dishu ki duniya. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सब लोग बहुत अच्छे से होंगे। आज हम बात करेंगे symptoms के बारे में कि आपको कैसे symptoms फील हो रहे हैं या आप कैसे जान सकते हो symptoms के अकॉर्डिंग कि आपको लड़का होने वाला है या लड़की। ठीक है, सो आज हम चार symptoms के बारे में बात करेंगे, बट सबसे पहले मैं आपको जो फर्स्ट symptoms है वो मैं बता सिम्टम है वो बता रही हूँ। आलस या एक्टिव, कि आप में कितना आलस भरा हुआ है, आप कितने एक्टिव रहते हो, किसमें ज़्यादा आलस आता है, किसमें ज़्यादा एक्टिव रहते हो। सो मैं इसको एक ही काउंट कर रही हूँ, आलस को या एक्टिव को आप किसी भी तरीके से ले सकते हो, ज़्यादा आलस आता है या कम आलस आता है, ज़्यादा एक्टिव रहते हो या कम एक्टिव रहते हो। सो फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो आलस, टायर्डनेस। सो बॉय में जब अगर आपके घर में लड़का पल रहा होगा तो आपको आलस बिल्कुल भी नहीं आएगा, आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहोगे। और गर्ल में बहुत ज़्यादा आलस से भरपूर रहोगे, बहुत ज़्यादा आलस आएगा आपको। तो इन symptoms के आधार पर भी आप देख सकते हो। सेकंड symptoms की अगर मैं बात करूं, दूसरा सिम्टम जो है, बट उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। जो साइड में रेड बटन होता है उस पर आपको क्लिक करना है यहाँ पर, और यहाँ पर जो बेल बनी हुई हुई होगी उस पर आपको इस तरीके से जो बेल होती है उस पर घंटी बजा देनी है। इस तरीके से साइन आ जाएगा उसके ऊपर, बेल के ऊपर। चलिए अब आगे बात करते हैं। लाइक कर दीजिएगा अगर आपको पसंद आए वीडियो तो। आगे बात करती हूँ मैं नींद, आपकी स्लीपिंग, आपकी जो नींद है वो कितनी आती है बॉय के टाइम पर और गर्ल के टाइम पर। तो जैसे हम इससे रिलेट करते हैं, जैसे कि एक्टिवनेस है, टायर्डनेस है और नींद है, ये कहीं ना कहीं एक दूसरे से मिलती जुलती ही हैं ये चारों चीज़ें। सो नींद की अगर मैं बात करूँ तो बॉय के टाइम पे आपको नींद नहीं आएगी और गर्ल के टाइम पे आपको बहुत ज़्यादा नींद आएगी। मेरे अकॉर्डिंग ये symptoms की मैं बात कर रही हूँ, हो सकता है आपके साथ थोड़े बहुत सिम्टम अलग हों। सो, ऐसा भी ज़रूरी नहीं है आपके और मेरे symptoms दोनों मैच करते हों या हमेशा आपकी और मेरी बॉडी एक जैसी symptoms आपको वाइब्स आए ऐसे कि आपके और मेरे symptoms सेम होंगे, ऐसा नहीं हो सकता है। कुछ केसेस में हो सकता है, सबसे पहले मैं ये क्लियर कर देती हूँ। बट हाँ, नाइन्टी परसेंट केसेस में मैच कर जाते हैं। टेन परसेंट केसेस में ऐसा होता है ना कि बॉडी अलग है यार, कुछ भी हो सकता है। सो, आगे मैं थर्ड सिम्टम की तरफ जाती हूँ।
आपके टेस्ट के ऊपर, आपको खाना कैसा पसंद है, टेस्ट कैसा आ रहा है आपको खाने में। सबसे पहले बात करते हैं मीठा खाना पसंद है या तीखा खाना पसंद है। देखिए अलग-अलग मैं बहुत सारे काउंट नहीं करूँगी, जैसे मीठा या तीखा या टेस्ट कैसा है या खाना कब कब खाना आपको पसंद है। मैं सभी को एक ही में काउंट करके आपको क्लियरली बता दूँगी कि मुझे क्या पसंद था और आपके symptoms कैसे हो सकते हैं। देखिए सबसे पहले बात करते हैं हम बॉय की। सो अगर आपके घर में बॉय पल रहा है ना, तो आपको मेरे हिसाब से तीखा खाना पसंद होगा, बहुत मिर्च वाला खाना पसंद होगा, तीखा। और अगर लड़की पल रही है तो हो सकता है आपको मीठा खाना पसंद हो। यहाँ पे आपको तीखा खाना भी पसंद आ सकता है बॉय के टाइम पर। सो टेस्ट आपका वही रहेगा, ज़्यादा तीखा खाना आपको बॉय के टाइम पर ज़्यादा पसंद आएगा और मीठा खाना आपको baby गर्ल के टाइम पर पसंद आएगा। सो, आगे हम बात करते हैं आपके ग्लो के ऊपर, आपकी सुंदरता के ऊपर कि आपको कैसा ग्लो है आपका, आप क्या, क्या फेशियल ग्लो चेंज हुआ है या नहीं हुआ है, चेहरे का निखार कैसा है। बहुत सारे आप इसमें यूज़ कर सकते हो वर्ड्स। सो मैं आपको क्लियरली बता दूं, बॉय के टाइम पर आपका ग्लो बहुत फेयर रहेगा, आपका कलर बहुत ज़्यादा फेयर हो जाएगा। और baby गर्ल के टाइम पर आपका बहुत जो आपका कॉम्प्लेक्शन है वो बहुत ज़्यादा डार्क हो जाएगा मेरे हिसाब से। अब हम फिफ्थ बात करते हैं आपकी नेक के कलर के ऊपर, क्योंकि आपने देखा होगा जब pregnancy होती है तो आपकी जो नेक होती है ना, कुछ लोगों की नेक बहुत ज़्यादा डार्क हो जाती है। सो मैं अपने हिसाब से बताऊंगी बॉय और गर्ल के बारे में कि नेक का कलर कैसा हो जाता है। तो बॉय के टाइम पर तो आपका कलर फेयर होता है, इसीलिए नेक का कलर भी फेयर हो जाता है। और baby गर्ल के टाइम पर ये जो सारे symptoms हैं ना वो baby गर्ल के हैं, और ये जो सारे symptoms हैं वो baby बॉय के हैं। सो कलर जो है वो नेक का आपका एकदम डार्क हो जाएगा baby गर्ल के टाइम पर। सो ये जो पांच symptoms मैंने बताए हैं, आलस, नींद, खाना, ग्लो एंड नेक कलर। इसके बाद जो वीडियो आएगी वो आएगी स्लीपिंग पोजीशन को लेकर देखिए, जो डॉक्टर्स होते हैं वो बोलते हैं आपको लेफ़्ट साइड सोना चाहिए। लेफ़्ट साइड क्यों सोना चाहिए? क्योंकि जो baby जो baby को ब्लड जा रहा है, आपका ब्लड फ्लो हो रहा है, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे से होता है। इसी कारणवश डॉक्टर आपको बोलते हैं कि आपको लेफ़्ट साइड सोना चाहिए। जो भी उसको गर्भनाल के द्वारा न्यूट्रिएंट्स जा रहे होते हैं वो बहुत ही अच्छे से जाते हैं, इसीलिए डॉक्टर्स आपको सजेस्ट करते हैं। बट हाँ, आपको तो डॉक्टर बोल देते हैं, बट क्या आप लेफ़्ट साइड सो पाते हैं? इसी क्वेश्चन का आंसर मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी। सो, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चंस हों तो नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को, शेयर कर सकते हो आप अगर आपको वीडियो पसंद आए तो। आई होप आप लोगों को आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, यूज़फुल लगी होगी। यूज़फुल लगी है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसमें से कोई भी क्वेश्चंस हो तो नीचे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। Thank you so much.